हेलो दोस्तों, मैं इस बार आप लोगों के सामने एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक लेकर आई हूँ। जो आज का टॉपिक है वो है basic difference of suspension and emulsion. So video में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी, जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और कुछ क्वेश्चंस रहे तो कमेंट करिएगा। सो, अभी हम बेसिक डिफरेंस के बारे में बात करेंगे। जो फर्स्ट डिफरेंस है वो है टाइप ऑफ मिक्सचर, मतलब ये किस टाइप का मिक्सचर रहता है। सो, अगर हम suspension की बात करें, suspension एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर रहता है जिसमें डिस्पर्स्ड पार्टिकल्स आर लार्जर रहते हैं और वो सेटल हो जाते हैं स्टैंडिंग पे। अगर हम emulsion की बात करें, emulsion का जो ये ये भी एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर होता है टू इमिसिबल लिक्विड का, और इसमें जो मतलब ये एक टाइप का कोलाइडल और डिस्पर्स पार्टिकल्स होते हैं जो कि स्टैंडिंग पे सेटल डाउन नहीं होते हैं। अभी हम दूसरे डिफरेंस की बात करेंगे। दूसरा डिफरेंस है dispersion phase and dispersion medium. So अगर हम suspension की बात करेंगे, इसमें सॉलिड पार्टिकल्स होते हैं जो जो कि किसी लिक्विड और गैसियस में डिस्पर्स होते हैं। अगर हम emulsion की बात करेंगे तो emulsion में दोनों जो फेज़ होते हैं वो डिस्पर्शन फेज दोनों लिक्विड होते हैं। अगर हम तीसरी बात करेंगे, तीसरा जो है उसमें है कि सेपरेशन ऑफ कंपोनेंट्स। सो जो suspension होता है, suspension को हम फिल्टर कर सकते हैं, इट कैन बी फिल्टरेबल। अगर हम emulsion की बात करें तो इसमें जो सेपरेशन, ये जो emulsion सेपरेट नहीं होता है और ये फिल्टर नहीं हो सकता। सो, अभी हम बात करेंगे जो फोर्थ है वो है scattering of lights. So lights में जो suspension रहता है ये इसमें हम लाइट का स्कैटरिंग कर सकते हैं और ये एक ओपेक रहता है। अगर हम emulsion की बात करेंगे, इसमें टिंडल इफेक्ट शो करता है। टिंडल इफेक्ट को हम डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। अभी हम बात करें स्टेबिलिटी की, suspension में जो इस सस्पेंडिंग एजेंट्स रिक्वायर्ड रहते हैं स्टेबिलिटी के लिए, बट emulsion की अगर हम बात कर रहे हैं तो इमल्सीफाइंग एजेंट्स रिक्वायर्ड होते हैं स्टेबिलिटी के लिए। अभी हम एग्जाम्पल देखेंगे कि suspension में हम कौन-कौन से एग्जाम्पल्स को कंसिडर कर सकते हैं, कैसे जानेंगे कि ये जो कोई भी एग्जाम्पल हम दे रहे हैं कि ये suspension है। मीन सो अभी हम बात करेंगे जो सैंड इन वाटर, वाटर में अगर हम सैंड को डालते हैं तो वो एक suspension है। दूसरा है फ्लोर इन वाटर, हम आ, किसी भी फ्लोर को, वीट का फ्लोर ले लीजिए, उसको हम वाटर में मिक्स करेंगे तो वो भी suspension है। अगर हम emulsion की बात करें, इसमें मिल्क, मिल्क एक emulsion है, वैनिशिंग क्रीम ये भी एक emulsion है। सो आई होप दोस्तों अभी आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि क्या बेसिक डिफरेंस होता है suspension एंड emulsion में। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और वीडियो पे कमेंट करिए एंड वीडियो को शेयर करिए। ओके फ्रेंड्स, बाय बाय, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।